हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे class 11th कक्षा 11 का विषय Political Science, राजनीति विज्ञान। और राजनीति विज्ञान की जो आपकी पुस्तक है खंड ए, राजनीति विज्ञान के मूल आधार की इकाई दो का अध्याय पाँच, जिसका नाम है राज्य का भारतीय उदारवादी एवं मार्क्सवादी दृष्टिकोण। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं हमारा अध्याय। पृथ्वी के किसी निश्चित भाग में शांतिमय जीवन के लिए संगठित लोगों को राज्य कहते हैं। यानी कि पृथ्वी के, धरती के किसी निश्चित भाग में शांतिमय जीवन यानी शांति से जीवन जीने के लिए जो लोगों का संगठित, जो लोगों का संगठन इकट्ठा हो जाता है तो उसे क्या कहते हैं? राज्य कहते हैं। और ये किसने कहा है? वुड्रो विल्सन ने। अब हम देखेंगे बच्चों कि राज्य का भारतीय दृष्टिकोण क्या है। राज्य के विषय में प्राचीन भारतीय चिंतन में विस्तार से प्रकाश डाला गया है। मनुस्मृति, शुक्र नीति, महाभारत का शांति पर्व और कौटिल्यकृत अर्थशास्त्र में राज्य की उत्पत्ति, स्वरूप, राज्य का कार्य क्षेत्र आदि का विस्तार से उल्लेख किया है। इस संदर्भ में राज्य के स्वरूप को स्पष्ट करने हेतु निम्नांकित बिंदुओं का विश्लेषण आवश्यक है। वो क्या है वो हम देखते हैं। तो पहला है राज्य की उत्पत्ति। राज्य की उत्पत्ति कैसे हुई है? मनुस्मृति, शुक्र नीति और शांति पर्व के अंतर्गत राज्य से पूर्व की अवस्था का वर्णन करते हुए यह कहा गया है, यह कहा है कि राज्य विहीन अवस्था में समाज में चारों ओर अन्याय, उत्पीड़न, भय तथा असुरक्षा का वातावरण व्याप्त था। यानी कि जब राज्य नहीं था तो कैसा वातावरण था? चारों ओर अन्याय का, किसी के साथ मतलब सबके साथ अन्याय होता था, उत्पन्न था, उत्पीड़न था, भय यानी कि डर था और असुरक्षा का वातावरण व्याप्त था। बलवान लोग निरंकुश थे और जो ताकतवर, जो बलवान जो लोग थे वो निरंकुश थे, वो किसी से डरते नहीं थे और वे निर्मल निर्बलों पर नाना प्रकार के अत्याचार करते थे। और वे निर्बलों पर यानी कि जो गरीब लोग हैं, जो जो ताकतवर नहीं है, जो निर्बल है, उन पर वे अनेक प्रकार के अत्याचार करते थे। कौन? बलवान लोग या निरंकुश लोग। निर्बल लोग असुरक्षित थे और बलवानों के भय से इधर उधर छिपते फिरते थे। ऐसी स्थिति में संपूर्ण संसार की रक्षा और निर्बल के मन से असुरक्षा के भाव को दूर करने तथा बल, बलवानों पर अंकुश लगाने के लिए स्वयं ईश्वर ने राजा की सृष्टि की। यानी कि स्वयं भगवान ने क्या किया? राजा की सृष्टि की, यानी राजा को, किंग को स्वयं भगवान ने रचा। ईश्वर की निर्मित होने के कारण राजा निरंकुश है, किंतु धर्म एवं नैतिकता के बंधनों से वह मर्यादित है, यानी कि वह धर्म और नैतिकता के बंधनों से बंधा हुआ है। राजा इंद्र, सूर्य, वायु, यम, वरुण, चंद्रमा, अग्नि, पृथ्वी और कुबेर जैसे तात्कालिक गुणों से युक्त होता है। अब हम देखेंगे बच्चों की राज्य का स्वरूप क्या है, कैसा होता है। प्राचीन भारतीय विचारकों ने राज्य के सावयवी स्वरूप का वर्णन किया है, किया गया है और राज्य के सात घटक माने हैं, जिसकी, जिन्हें प्रकृति नाम दिया गया है। राज्य की सात प्रकृतियां निम्न अनुसार है, यानी कि भारतीय जो विचारक है उन्होंने राज्य के सावयवी स्वरूप का वर्णन किया है और राज्य के सात घटक माने हैं और जिसे क्या नाम दिया है, प्रकृति नाम दिया है। अब हम देखेंगे वो सात घटक कौन कौन से हैं। पहला है स्वामी। हम देखेंगे स्वामी कौन होता है। मनु ने राजा को स्वामी की संज्ञा दी, यानी मनु जो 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 विचारक है उन्होंने राजा को किसकी संज्ञा दी, स्वामी की संज्ञा दी। और नैतिक गुणों और प्रशासनिक क्षमता से युक्त एक कर्तव्यनिष्ठ राजा को राज्य के लिए आवश्यक माना है। शुक्र नीति और शांति पर्व में स्वामी के स्थान पर राजा शब्द प्रयुक्त हुआ है। दूसरा है पुर। पुर का अर्थ राज्य की राजधानी है। मनु ने ऐसे क्षेत्र को राज्य की राजधानी बनाने का उल्लेख किया है जो भली भांति सुरक्षित हो और जिसमें दुर्ग भी हो। दुर्ग यानी क्या होता है, जहाँ पर किला भी हो। कौटिल्य के अर्थशास्त्र, शुक्र नीति और शांति पर्व में दुर्ग को राज्य की प्रकृति यानी किले को राज्य की प्रकृति का तीसरा अंग माना है। प्राचीन भारतीय अर्थों ग्रंथों में दुर्गों के कई प्रकार बताए गए हैं, जैसे धन्नव दुर्ग, मही दुर्ग, जल दुर्ग, वृक्ष दुर्ग और मनुष्य दुर्ग एवं गिरी दुर्ग। चौथा है राष्ट्र। राष्ट्र क्या है? भारतीय विचारकों ने एक निश्चित भौगोलिक सीमाओं के अधीन आने वाली भूमि और उस पर निवास करने वाली जनता को राष्ट्र की संज्ञा दी है। कौटिल्य ने इसके लिए जनपद और शांति पर्व में देश शब्द का प्रयोग किया है। जनपद की भौगोलिक परिस्थितियां ऐसी होनी चाहिए जिसके कारण इनकी रक्षा करना सुगम हो। जनपद की भूमि उपजाऊ होनी चाहिए तथा जनपद में सरोवर यानी कि तालाब, नदियां, पर्वत यानी कि पहाड़ और वन यानी कि जो जंगल या वन है वो प्रचुर मात्रा में होने चाहिए। तो वो क्या कहलाएगा? राष्ट्र कहलाएगा। कोष यानी कि जो कोष होता है ना, वो राज्य में शासन के पास एकत्रित धन को कोष का नाम दिया गया यानी जो धन संचय होता है या जो धन इकट्ठा करके रखते हैं ना राजा, उसको क्या कहते हैं? कोष। और यह विचार व्यक्त किया किया है कि राज्य के पास पर्याप्त कोष होने पर ही राजा प्रजा की सुरक्षा और उसके कल्याण के लिए विभिन्न कार्यों को कर सकेगा।
छठा है दंड। दंड का सेना को भारतीय विचारक राज्य की सुरक्षा के लिए अनिवार्य मानते हैं। दंड यानी क्या होता है बच्चों? सजा यानी कि दंड। सेना पर सुरक्षा का दोहरा दायित्व होता है, यानी कि जो सेना होती है, जो हमारे सैनिक होते हैं, उन पर जनता की सुरक्षा का दोहरा दायित्व होता है, यानी कि ज़िम्मेदारी होती है। आंतरिक तथा बाह्य सुरक्षा। मनु ने राजा से यह अपेक्षा की है कि वह राज्य की रक्षा के लिए सेना के सभी अंग, अंगों जैसे कि हाथी सेना, रथ सेना, अश्व सेना, अश्व यानी कि घोड़ा होता है तो घोड़ा सेना, जल सेना तथा पैदल सेना आदि को सुदृढ़ बनाए रखे। सातवां है मित्र। भारतीय विचारकों ने मित्र को भी राज्य के आवश्यक अंग के रूप में स्वीकार किया है। उनके अनुसार राज्य को अन्य राज्यों के साथ भी अपने संबंधों का निर्वाह करना पड़ता है। तो ये हमने देखे सात अंग। अब हम देखेंगे कि राज्य का कार्य क्षेत्र कैसा होता है और उसमें क्या-क्या आता है। प्राचीन भारतीय विचारकों के अनुसार राज्य के प्रमुख कर्तव्य इस प्रकार है। पहला है प्रजा रक्षण, यानी कि राजा का दायित्व होता है कि वो जो उसकी प्रजा है, वो जो उसके राज्य में जो जनता निवास कर रही है या जनता जो रह रही है उसके राष्ट्र में, वो क्या कहलाती है? प्रजा कहलाती है। तो राजा का दायित्व होता है कि प्रजा का, प्रजा के प्रति जो उसके कर्तव्य है उनको वह पूरा करे और प्रजा, प्रजा के साथ किसी भी प्रकार का अन्याय ना करे और उनका शोषण ना करे और प्रजा की रक्षा करे। दूसरा है प्रजा पालन करना। तीसरा है अर्थव्यवस्था का नियमन करना। चौथा है सामाजिक व्यवस्था का निर्वाह एवं नियमन करना, यानी राजा का ये दायित्व होगा कि वह सामाजिक जो व्यवस्था है उसका निर्वाह करे एवं उसका नियमन करे। न्याय की व्यवस्था करना, यानी राजा का यह भी दायित्व है, राजा का यह कर्तव्य बनता है कि वह उसके राष्ट्र में, उसके राज्य में क्या करे, न्याय की व्यवस्था बनाए रखे, जिससे कि कोई बलवान वर्ग होता है जो निर्बल वर्ग के साथ, निर्बल वर्ग के हित का हनन ना करे और उसे हानि ना पहुंचाए, उसके साथ अन्याय ना करे। नेक्स्ट है प्रशासनिक प्रणाली का निर्वाह, यानी कि प्रशासनिक जो प्रणालियां हो, प्रणाली है, जैसे कि हमारे आज के समय में है न्यायपालिका, कार्यपालिका, तो ये क्या है, हमारी प्रशासन व्यवस्था है। तो पहले के समय में भी ये होता था, राजा भी ऐसे करते थे। तो राजा का दायित्व क्या होता है, राजा का कर्तव्य क्या होता है कि वे प्रशासनिक प्रणाली का निर्वाह करे और अंतर्राज्यीय संबंधों का भी वह संचालन करे। अब हम देखेंगे बच्चों राज्य का उदारवादी दृष्टिकोण। पहले हमने देखा राज्य का भारतीय दृष्टिकोण, अब हम देखेंगे राज्य का उदारवादी दृष्टिकोण।
एक राजनीतिक सिद्धांत के रूप में उदारवाद दो पृथक तत्वों का यौगिक है। यानी राजनीतिक सिद्धांत के रूप में उदारवाद क्या है? दो अलग अलग तत्वों का मिला हुआ रूप है, यानी कि दो तत्वों का यौगिक है। इनमें से एक है लोकतंत्र लोकतंत्र और दूसरा है व्यक्तिवाद। ये किसने कहा है? डब्ल्यू एम मेक मेकग वर्ने वर्ण ने। राजनीतिक चिंतन के इतिहास में उदारवादी विचारधारा का अस्तित्व पिछली चार शताब्दियों से है। यह एक लचीली एवं गतिशील विचारधारा है, यानी कि लचीली क्या होती है? जो बार बार बदली जा सकती है, और गतिशील यानी कि जो जिसमें गति होती है तो क्या होती है? यह क्या है? एक लचीली एवं गतिशील विचारधारा है जिसने समय की आवश्यकता अनुसार स्वयं को संशोधित किया है एवं परिवर्तित किया है। यानी जिसने क्या किया है? समय के साथ साथ, यानी टाइम के साथ साथ, टाइम के साथ साथ और जैसे जैसे मतलब आवश्यकता हुई तो उसने क्या किया है? अपने आप को चेंज किया है और संशोधन किया है, यानी अपने आप में बदलाव और परिवर्तन किया है। किंतु अपने केंद्रीय विचार को इसने सदैव ही बनाए रखा है कि व्यक्ति साध्य है तथा राज्य एवं अन्य संस्थाएं साधन मात्र है। यानी यानी व्यक्ति क्या है? साध्य है, साधने वाला है, और राज्य एवं अन्य संस्थाएं क्या है? साधन मात्र है। उदारवाद के ऐतिहासिक विकास के आधार पर दो चरण देखे जा सकते हैं। पहला शास्त्रीय चिरसम्मत उदारवाद तथा दूसरा आधुनिक उदारवाद। उदारवाद की इन दोनों श्रेणियों तथा इनसे संबंधित उदारवादी विचारों की व्याख्या निम्नानुसार यानी कि नीचे की गई है, वो हम देखेंगे। अब हम देखेंगे कि शास्त्रीय उदारवाद यानी कि चिरसम्मत उदारवाद क्या होता है। शास्त्रीय उदारवाद, प्राचीन उदारवाद को नकारात्मक उदारवाद भी कहते हैं, यानी कि जो पहले के समय का, यानी कि जो प्राचीन उदारवाद है उसे क्या कहते हैं? नकारात्मक उदारवाद भी कहते हैं, क्योंकि इसमें व्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा के लिए राज्य की नकारात्मक भूमिका भूमिका पर बल दिया जाता है। अब इसे मतलब जो शास्त्रीय उदारवाद है उसे नकारात्मक उदारवाद भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें व्यक्ति की स्वतंत्रता यानी कि जो राष्ट्र में जो व्यक्ति रह रहा जो व्यक्ति रह रहे हैं उनकी स्वतंत्रता की रक्षा के लिए राज्य की नकारात्मक भूमिका पर बल दिया जाता है। इंग्लैंड में प्रारंभिक स्तर पर उदारवाद का जो रूप सामने आया है उसे शास्त्रीय उदारवाद कहा जाता है। यानी इंग्लैंड में क्या हुआ, जो प्रारंभ प्रारंभिक स्तर पर क्या हुआ, उदारवाद का जो रूप सामने आया उसे क्या कहते हैं? शास्त्रीय उदारवाद कहा जाता है। यह व्यक्तिगत अधिकारों की संवैधानिक संवैधानिक सुरक्षा की मांग तक सीमित था। कालांतर में आर्थिक और राजनीतिक संगठन तथा राजनीतिक कार्यक्रम से संबंधित प्रश्न भी उसकी परिधि में आ गए। अपनी इस अवस्था में उदारवाद धार्मिक स्वतंत्रता धार्मिक स्वतंत्रता क्या स्वतंत्रता क्या होती है कि व्यक्ति को धर्म से संबंधित स्वतंत्रता हो, वह किसी भी धर्म का हो और उसके साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव न किया जाए। तो इस, इस, इस अवस्था में उदारवाद धार्मिक स्वतंत्रता सहिष्णुता, संविधानवाद तथा राजनीतिक अधिकारों की मांग के रूप में सामने आया। 1688 की शास्त्रीय उदारवाद, जिसे व्यक्तिवादी उदारवाद और नकारात्मक उदारवाद भी कहा जाता है, कि राज्य के संबंध में निम्नलिखित धारणाएं हैं। यानी कि इसकी क्या क्या धारणाएं हैं? नकारात्मक उदारवाद, शा, शास्त्रीय उदारवाद या व्यक्तिवादी उदारवाद की क्या क्या धारणाएं हैं। तो पहली है राज्य का यांत्रिक रूप, दूसरी व्यक्ति साध्य समाज तथा राज्य साधन है, व्यक्ति के अधिकारों के प्राकृतिक रूप की मान्यता, स्वतंत्रता के आदर्श की मान्यता, समानता के आदर्श की मान्यता और राज्य के न्यूनतम कार्य। अब हम देखेंगे बच्चों कि आधुनिक उदारवाद क्या होता है। पहला हमने देखा शास्त्रीय उदारवाद और दूसरा है आधुनिक उदारवाद। तो 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में शास्त्रीय उदारवाद और उससे जुड़ी चिंतन परंपरा में निरंतर परिवर्तन होता गया। इसमें राज्य की नकारात्मक भूमिका के स्थान पर उसकी सकारात्मक पक्ष पर बल दिया गया। यानी शास्त्रीय उदारवाद में क्या होता था? नकारात्मक उदा नकारात्मक पक्ष पर अधिक बल दिया जाता था। और इसमें क्या हुआ? आधुनिक उदारवाद में जो नकारात्मक भूमिका के स्थान पर क्या हुआ? उसमें सकारात्मक पक्ष पर बल दिया गया। अतः इसे सकारात्मक उदारवाद भी कहते हैं। इस परिवर्तन में उसका मूलभूत आदर्श व्यक्ति की स्वतंत्रता तो वही रहा, किंतु इसकी प्राप्ति के साधन बदल गए। शास्त्रीय उदारवाद की सफलता के परिणाम स्वरूप व्यक्ति को वांछित राजनीतिक और आर्थिक स्वतंत्रता प्राप्त हो गई। अतः वह राज्य के अहस्तक्षेपवादी स्वरूप की मांग तथा तक सीमित न रहा, बल्कि उसने ऐसे राजनीतिक और आर्थिक संगठन की मांग की जो व्यक्ति को पूर्ण स्वतंत्रता दिला सके। आधुनिक उदारवाद, जिसे सकारात्मक उदारवाद भी कहा जाता है, ने राज्य को ऐसी वर्गों पर यानी वर्गों से वर्ग से अलग संस्था के रूप में प्रस्तुत किया जो विरोधी वर्ग के हितों के बीच आंशिक रूप से सामंजस्य स्थापित करना चाहती थी, संबंध स्थापित करना चाहती थी या संबंध स्थापित करती है। वह व्यक्ति की स्वतंत्रता और राज्य सत्ता एक दूसरे के विरोधी नहीं रहते हैं, बल्कि राज्य अपनी सकारात्मक गतिविधियों द्वारा ऐसी सामाजिक आर्थिक स्थितियां निर्मित करता है जिसमें सभी व्यक्ति अपनी स्वतंत्रता और अधिकारों का उपयोग कर सके। तो बच्चों, आज हमने पढ़ा है हमारा अध्याय भारत का भारतीय उदारवादी एवं मार्क्सवादी दृष्टिकोण। तो बच्चों, हमारे अध्याय के कुछ टॉपिक्स हम पार्ट वन में पढ़ चुके हैं और इस अध्याय के जो कुछ टॉपिक्स बच गए हैं वो हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए thank you so much.